Hello students, this is Suryakant and welcome to Rapid Academy. Students, last class में हम लोगों ने क्या किया था, नेट 17-18 के क्वेश्चंस को सॉल्व किया था। इसके 3 पार्ट ऑलरेडी यूट्यूब पे मैं अपलोड कर चुका हूँ। तो आप नेत-, ये आपका, अ, प्लेलिस्ट में जाकर के नेतरहाट विद्यालय एडमिशन में आपका जो प्लेलिस्ट है उसमें सारे वीडियो एक एक करके सारे मिल जाएंगे। उसमें आप वहाँ से जाके ढूंढ सकते हैं बाकी वीडियो को। यहाँ पे हम लोग पार्ट 4 सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें सामान्य ज्ञान जीके और सामान्य विज्ञान आपका जीएस के प्रश्न है। ठीक है, पहला जो प्रश्न है, अ, इसमें टोटल 25 है। आपको जितने क्वेश्चन आ रहे हैं फटाफट करते जाइए और आप फिर कमेंट करके लास्ट में बताइएगा कि आपको कितना आता था और आपने मतलब कितने आउट ऑफ कितने। अगर आप, आप मान के चलो 25 में से आपने क्या किया, अ, 10 क्वेश्चन खुद से किया है ना, तो 10 अपॉन 25 ऐसे लिख करके आप कमेंट कीजिएगा, है ना। अगर आप 25 में से 25 करते हैं तो ऐसे कीजिएगा, 20 में से 25 मतलब 25 में 20 करते तो ऐसे कमेंट कीजिएगा। ठीक है, मतलब डायरेक्ट ऑब्लिक का साइन आता, मतलब स्लैश का मतलब, अ, बटन दिया हुआ होता है, उसको यूज कर सकते हैं आप। ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को जो जीके वाले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है, पहले गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? स्टूडेंट, गौतम बुद्ध का जन्म अगर बात करें तो इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी, एक नेपाल में एक जगह है जिनका नाम है लुम्बिनी। ये नेपाल का लुम्बिनी नेपाल, एक अभी अब कंट्री नेपाल में आ गया। ठीक है, पहले जब हमारा अखंड भारत था तो नेपाल भारत का ही हिस्सा हुआ करता था। ठीक है, इनका जन्म हुआ था ईस्वी पूर्व, ईसा पूर्व जिसको बोलते हैं। ठीक है, ईस्वी पूर्व जन्म हुआ था कब? 563 ईस्वी पूर्व। ठीक है स्टूडेंट, और अगर इनका क्वेश्चन अगर थोड़ा सा रिपीट करते बोले कि इसकी मृत्यु कब हुआ, तो इसका मृत्यु जो हुआ था ये भी ईस्वी पूर्व में ही हुआ था, 80 वर्ष की उम्र में। जब ये 80 वर्ष के, अ, उम्र में थे तब इनका, अ, ईस्वी पूर्व में ही 80 वर्ष के, यहाँ से 80 वर्ष अब जोड़ दो, 80 साल की उम्र में इनका मृत्यु हो गया था। और इन्होंने पहला जो उपदेश दिया था, पहला उपदेश, ठीक है स्टूडेंट, पहला उपदेश सारनाथ काशी में। ठीक है, आ, ये सारनाथ काशी कहाँ है, ये मतलब इसका ये, ये हो गया सारनाथ काशी। और इनका मतलब ये मृत्यु शायद हुआ था, मुझे जहाँ तक पता है कि इनका जो डेथ हुआ था वो कुशीनगर में हुआ था, भारत में। ये बौद्ध धर्म को मानते थे, बौद्ध धर्म का इसने स्थापना किया था। ये सारी चीज़ें गौतम बुद्ध से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, हो सकता है कि इसने यहाँ पे जन्म पूछा, नेक्स्ट जो आपके जो सवाल है इसकी मृत्यु पूछ दे, है ना, कितने वर्ष की उम्र में हुआ, या फिर इसका पहला उपदेश क्या था, कौन से धर्म से रिलेटेड है, कहाँ पे मृत्यु हुआ, कुशीनगर में। ठीक है, जन्म लुम्बिनी में हुआ और मृत्यु इसका कुशीनगर में हुआ। 77 पे आते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे कौन सा यूरोपीय देश का निवासी भारत, अ, कौन सा यूरोपीय देश का निवासी भारत में सबसे पहले आया, है ना, which European country came first to India, तो इसमें होगा क्या, पुर्तगाल पुर्तगाली, ठीक है। ये आपका वास्को डी गामा पहला यूरोपियन था जो अटलांटिक महासागर से होते हुए इंडिया में कोलकाता के मालाबार तट में जाके एंटर किए थे, ठीक है। ये पहला था जिसने भारत की मतलब यूरोपीय देश से आए हुए थे वास्को डी गामा, आपने हिस्ट्री क्लास में पढ़ा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं स्टूडेंट, गीतांजलि के रचनाकार कौन है? गीतांजलि किसने लिखा था? काफ़ी फेमस बुक है आपके, रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था गीतांजलि का रचनाकार, ठीक है। भारत में असहयोग आंदोलन किसने शुरू किया था स्टूडेंट? अगर हम असहयोग आंदोलन की बात करें तो भारत में महात्मा गांधी ने शुरू किया था। बहुत इंपॉर्टेंट डेट है आपका 1 अगस्त 1920। पूछ भी सकता है कि कब स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पे 1 अगस्त 1920 होगा, ठीक है। और ये क्या हुआ था, अंग्रेज के खिलाफ हुआ था कि हम लोग को क्या करना है, उसको सहयोग नहीं करना है। वो हमारे देश में क्या कर रहे थे, राज कर रहे थे, तो इसमें क्या बोले कि हम लोग उसको सहयोग करना ही बंद कर देते हैं। जितने ऑफिस में, जितने ऑफिस में लोग काम कर रहे हैं, जितने टीचर्स स्कूल में पढ़ा रहे हैं, जितने भी फोर्स में हैं, उन लोग क्या करें, अपना इस्तीफा दे दे और काम करना बंद कर दे, है ना। तो उसको हम सहयोग ही ना करें तो शासन किस पे करेगा। इस टाइप से उसने क्या किया था, गांधी जी ने एक बहुत बड़ा आंदोलन या सहयोग आंदोलन, बहुत मतलब इसकी डेट जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर दिशा की जानकारी रात में किस तारे से प्राप्त होते हैं? उत्तर दिशा, उत्तर दिशा की जो जानकारी है स्टूडेंट वो आपका यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा ऑप्शन में दिक्कत हो रहा था। मेरे को जहाँ तक पता है कि जो उत्तर दिशा की जो जानकारी देता है वो तारा का नाम है पोलारिस, ठीक है। पोलारिस यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं, पोलिस्टर करके है, तो एक बार आप कमेंट करके बताइएगा इसका आं-, सही आंसर क्या होगा, पोलारिस ही होगा या फिर कोई पोलिस्टर टाइप का कुछ होगा, ठीक है, उत्तर दिशा में। चलो नेक्स्ट आते हैं 81 पे। 81 में है जुगाली करते समय गाय का कौन सा जबड़ा हिलता है? तो इसमें निचला जबड़ा हिलता है स्टूडेंट, ठीक है। भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? अरे ये भी क्वेश्चन आ गया, पहला उपदेश कहाँ दिया था, अभी मैंने बोला था, सच में मैंने नहीं देखा था इसको। क्या था? सारनाथ काशी, सारनाथ काशी में इसका पहला उपदेश था, ठीक है। और इसकी मृत्यु कहाँ हुआ था फटाफट बताओ, अभी तो बताया आपको, कुशीनगर भारत में, ठीक है। जल की कठोरता का कारण क्या होता है स्टूडेंट? जल की कठोरता का कारण अगर हम देखें तो सर जल की कठोरता का कारण होता है कि उसमें उपस्थित जो होते हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, मतलब कैल्शियम कार्बोनेट और कारण जल की कठोरता का कारण, कारण क्या है, उसमें क्या होता है कैल्शियम का बाइकार्बोनेट, कार्बोनेट नहीं बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, ठीक है, मतलब ये भी नहीं होगा, है ना। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट लगता है और क्लोराइड सल्फेट लगता है, ठीक है। क्लोराइड सल्फेट भी यहाँ नहीं है इस ऑप्शन में, ठीक है। नाइट्रेट भी लगता है इसमें, नाइट्रेट भी कठोरता का कारण हो सकता है, नाइट्रेट भी नहीं है। और, और भी कुछ लवण वगैरह जो घुले हुए होते हैं स्टूडेंट, वो सारी चीज़ लगते हैं। आ, मतलब ध्यान, आ, मतलब एक चीज़ याद रखिएगा कि जल की कठोरता कैसे पता चलता है। जैसे आप साबुन से कपड़े को धो रहे हैं, पता चल रहा है कि उसमें झाग जो होता है, फैन जो होता है, वो झाग दे ही नहीं रहा है, मतलब वो वहाँ पे जल जो है वो कठोर है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका 83 का, बताइए कमेंट करके। इस मैंने क्या बोला, जल की कठोरता के जो कारण है वो क्या है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट, यहाँ कैल्शियम सल्फेट है, तो ये भी जल की कठोरता का कारण। कैल्शियम कार्बोनेट ये नहीं होगा, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट ऑप्शन तो है ही नहीं, और chloride sulphate, chloride calcium sulphate है, क्लोराइड सल्फेट नहीं है। नाइट्रेट, इसमें नाइट्रेट भी नहीं है, आदि लवण के घुले होने के कारण होता है। तो इसका आंसर क्या होगा आप बताइए। Calcium sulphate sir, chloride sulphate है, सोडियम क्लोराइड, क्या होना चाहिए इसका आंसर, क्योंकि जो इसका होता है उपस्थित वो होता है calcium bicarbonate, magnesium bicarbonate, chloride, ये क्लोराइड सल्फेट, क्लोराइड सल्फेट भी नहीं है, नाइट्रेट भी नहीं है, ये सारे लवण होते हैं उसमें। आप कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा 83 का। थोड़ी सी कंफ्यूजन लग रही है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। 84 पे आते हैं, ओजोन है। ओजोन, ओजोन क्या है, एक कंपाउंड है स्टूडेंट, एक मिश्रण है, सॉरी ये यौगिक है, एक कंपाउंड्स है, है ना, जो कि फॉर्मूला जो होता है ओ थ्री है ना, ओ टू जब ओ के साथ रिएक्शन करता है तो ओ थ्री बनाता है। ऑक्सीजन का दो अणु ऑक्सीजन का एक अणु के साथ में रिएक्शन करके ओजोन लेयर बनाता है, ठीक है। आपका नेक्स्ट है 85, इसको हम कंपाउंड बोलेंगे। 85 में कह रहा है कि निम्न में से मुख्य प्रदूषक गैस कौन-कौन सी है। प्रदूषक गैस क्या-क्या होता है, पहले वो पॉल्यूटेंट गैस को आप जानो, क्योंकि हो सकता है ऑप्शन चेंज कर दें। तो इसमें पॉल्यूटेंट गैस क्या-क्या होता है, पहले होता है कार्बन मोनोक्साइड जिसको हम सीओ बोलते हैं, लीड, लेड है ना, पीबी जिसको बोलते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, आपका ग्राउंड लेवल ओजोन जो होता है ओ थ्री, आपका पार्टिकल्स पॉल्यूशन भी होते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड भी होते हैं एस ओ टू, ठीक है। तो निम्न से मुख्य प्रदूषक गैस कौन सी है? तो यहाँ पे एस ओ टू होगा, सल्फर डाइऑक्साइड, ये चीज़। और भी कोई दूसरा ऑप्शन दे दिया स्टूडेंट, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड अगर दे तो सबसे पहले ये होगा, लेड भी है, नाइट्रोजन ऑक्साइड भी है, ऑक्सी मतलब ओजोन लेयर भी है, आपका एस ओ टू, ये सारे पॉल्यूटेंट गैस है। प्रकाश वक्र, ये प्रकाश वर्ष क्या चीज़ का मात्रक है? ये डिस्टेंस को मापता है, दूरी को मापता है। जैसे यहाँ से सूरज दूर दूर तक, सूरज की दूरी कितनी है, चंद्रमा की दूरी कितनी है, वो दूसरे ग्रह की दूरी कितनी है, तो ये सारी चीज़ मापते हैं। चलो, सूर्य का निकटतम ग्रह, सूर्य का निकटतम ग्रह होता है स्टूडेंट बुध। ये हम मान के चलो ये सन है, तो सन से पहले क्या है? बुध, उसके बाद है शुक्र, उसके बाद है पृथ्वी। पूछेगा सूर्य की, सूर्य से पृथ्वी में कि, कितने नंबर पे ग्रह है, तो ये तीसरे नंबर पे होगा, ठीक है। पृथ्वी के बाद मंगल है, उसके बाद बृहस्पति है, शनि है, उसके बाद फिर होता है अरुण, वरुण, ये सारे, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन और क्या बन सकता है? सबसे गर्म ग्रह, सूर्य के जो पास में होगा वो सबसे ज़्यादा गर्म होगा। मंगल लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। तो ये सारी चीज़ को ध्यान रखिएगा। पृथ्वी नीला ग्रह, नीला मतलब उसकी पानी ज़्यादा होने के कारण इसकी नीला सरफेस ऊपर से दिखाई देता है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। ओके, बढ़े क्या आगे, 88 पे आते हैं। हिरण केवल पादप उत्पाद खाता है, इसीलिए शाकाहारी कहलाएगा। जो पादप खाता है, जो सिर्फ प्लांट को खाता है, प्लांट प्रोडक्ट को, उसको बोलते हैं क्या? शाकाहारी। जो, आ, मान, जो मतलब एनिमल को खाता है उसको मांसाहारी, ठीक है। मतलब प्लांट खाने वाला को, शाकाहारी को क्या बोलेंगे? हर्बीवोरस। और जो एनिमल खाते हैं उसको क्या सार, मतलब ये कार्निवोरस, मांसाहारी। और जो दोनों खाता है उसको सार्वाहारी, है ना, उसको बोलेंगे क्या? ऑमनीवोरस। ठीक है, यहाँ तक बात सही है, क्लियर है। आगे बढ़े, 89 पे आते हैं स्टूडेंट। 89 पे है, मलेरिया रोग किसके काटने से फैलता है? इसका होगा मादा एनाफिलीज मच्छर, है ना। मादा फीमेल जो मतलब एनाफिलीज मॉस्क्यूटो होते हैं वो आपके काटने से मलेरिया होता है, ठीक है। वायुमंडल दाब बढ़ने से पानी का क्वथनांक, है ना, with increase in atmospheric pressure boiling point of water, है ना। अगर मान के चलो कि वायुमंडल का दाब बढ़ेगा, है ना, इन प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ाई बढ़ेगा तो जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वाटर का वो भी क्या होगा, साथ में वो भी बढ़ेगा, वो भी इंक्रीज करेगा, वो भी बढ़ेगा। ऑप्शन ए होगा इसका, ऑप्शन ए के साथ जाइए आप। 91 में कह रहा है कि निम्न में से किसकी ध्वनि चाल अधिक होगी, किसमें स्टूडेंट, जिसकी ध्वनि चाल मतलब जिसकी जितनी क्या होगी, घनत्व होगी उसकी, उसमें उतना ज़्यादा ध्वनि होगा। मान के चलो यहाँ पे जो ठोस होती है, सबसे ज़्यादा जो ध्वनि होती है वो ठोस में होती है, क्योंकि उसकी जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ज़्यादा आपस में पास पास होते हैं। ठोस के बाद होती है द्रव्य में, मतलब ये द्रव्य, उसके बाद गैस, है ना। वैक्यूम में तो बिल्कुल नहीं होता है, वैक्यूम में साउंड नहीं होता, आपने एक एक्सपेरिमेंट करा होगा, है ना। तो अगर आप क्या करो, मोबाइल को बजा रहे हो तो फ़ोन को बजा लो और एक डब्बे के अंदर पैक कर दो उसको, देखना वहाँ से बाहर आवाज़ सुनाई नहीं देगा। तो इसको मीडियम की आवाज़ सुना, मतलब मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, और जो मीडियम जितने पास पास होंगे उतना उतना सुनाई देगा, क्योंकि ठोस की जो मीडियम होती है वो बिल्कुल क्या होता है, बिल्कुल पास पास में होता है। ऐसे ऐसे करके आपने आपके टीचर्स ने बताए होंगे, ठीक है। द्रव्य का क्या होता है, थोड़ा दूर दूर होता है, और गैस का क्या होता है, और भी दूर दूर होता है ऐसे। तो यहाँ पे आ, ठोस कौन सा है, तो यहाँ पे ठोस जल तो होगा नहीं, जल तो दूसरे नंबर पे आ जाएगा। निर्वात में तो आवाज़ आएगा ही नहीं, आपका स्टील होगा, ठीक है। तो इसको इंक्रीज मतलब सबसे पहले नंबर पे स्टील होगा, उससे कम जल में होगा, उसके उससे कम हवा में होगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट 92 पे, पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का किसी वस्तु का पलायन होगा, है ना, मतलब the value of escape velocity of an object on the surface of earth की स्पेलिंग गलत है, ईच, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आंसर इसका बताइए, 92 का, हम्म 11.2 kilometre metre kilometre per second, ठीक है। चलो ठीक है, बात आते हैं आगे। 92 के बाद 93, ये तो पेज उखड़ गया। दहन में अधिकतम ऊष्मा के समय ज्वाला का रंग होता है। स्टूडेंट ये जो दहन होता है, मान के चलो एक मोमबत्ती ऐसे जलाते हैं हम, एक लेयर ऐसे बनता है, अब एक लेयर बिल्कुल ये ये मोमबत्ती जल रहा है, ठीक है, ऐसे समझना आप, है ना। तो ये सबसे हॉटेस्ट लेयर होता है, सबसे गर्म और हॉटेस्ट लेयर, और ये होता है बाहर, सबसे बाहर जो होता है उसको बोलते हैं आउटर लेयर, बाहरी बाहरी लेयर, है ना। ये इसकी कलर होती है ब्लू, कलर पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। और जो मिडिल जोन होता है, ये वाला पार्ट्स, मिडिल जोन जो होता है, ये मिडिल हो गया, स्टूडेंट्स, मिडिल जोन में जो होता है वो क्या होता है, ये इसकी होती है येलो, पीला कलर का होता है। और सबसे अंदर जो होता है इनर्ट, यहाँ पे सबसे अंदर जो होता है इसको बोलते हैं इनर मोस्ट जोन, मतलब सबसे अंदर वाला, इसकी कलर होती है ब्लैक, ठीक है। और सबसे ज़्यादा हीट की बात करें तो सबसे ज़्यादा हीट यहाँ पे देगा, है ना, हॉटेस्ट यहाँ पे होगा, यहाँ पे कम हीट देगा मॉडरेट, और यहाँ पे देगा सबसे कम, अंदर में सबसे लीस्ट, है ना। ये पूछ सकता है कि आप अगर मोमबत्ती में अगर कोई जलते हुए फ्लेम में अगर हाथ ले जाते हैं तो कहाँ पे सबसे ज़्यादा जलने की चांसेस है, तो इस वाला पार्ट में सबसे जल्दी जलिएगा, लेकिन अंदर यहाँ पे आप कम, मतलब जलिएगा यहाँ पे भी, लेकिन आपको इसके अपेक्षा यहाँ पे कम जलिएगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन देता है, या फिर ये भी पूछ लेता है कि पानी की भाप में या फिर आ, ये आपका मतलब ये भाप जो होती है वो उसमें ज़्यादा गर्मी, मतलब उससे ज़्यादा जलिएगा या फिर मोमबत्ती से, तो स्टूडेंट उस पर ज़्यादा भाप वाला में जल्दी जलिएगा। तो कह रहा है यहाँ पे कि ज्वाला का रंग अधिकतम उष्मा, जब भी अधिकतम उष्मा होगा, जब भी मतलब मैक्सिमम हीट देगा तो उसकी कलर क्या हो जाएगी, ब्लू होगी, मतलब वो अच्छे से फ्लेम कर, अच्छे से जल रहा होगा, उसमें अच्छे से ऑक्सीजन मिल रहा होगा, ठीक है, क्योंकि जलता ऑक्सीजन के प्रेजेंट में ही है ना, तो उसकी कलर क्या हो जाएगी, ब्लू मतलब नीला, ठीक है। अम्लीय वर्षा जल एक है, अम्लीय वर्षा जल क्या है, एक अम्लीय वर्षा जल एक मिक्सचर है, मिश्रण है। क्या क्या मिला होता है इसमें, फटाफट देख लेते हैं। अम्लीय वर्षा में क्या क्या होता है, एक रेन बारिश हो गया, स्नो, स्लीट, फॉग और ये सारे हो गए आपका वेट वाला पार्ट्स, है ना। अगर हम बात करें स्टूडेंट आपका जो क्या है, कौन से वाटर, क्लाउड वाटर, ये भी क्लाउड वाटर भी मिले होते हैं, और इसमें ड्यू, है ना। और हम ड्राई की बात करें तो इसमें एसिडिक जो आपके एसिडिफाइंग पार्टिकल्स होते हैं वो सारे मिल करके क्या करते हैं, एक अम्लीय वर्षा बनाते हैं, और ये मिश्रण होते हैं बहुत सारी चीज़ों का, ठीक है। बात आगे बढ़े, 95 पे आते हैं। 95 में बल्ब में प्रयुक्त फिलामेंट जिस धातु का बना होता है, है ना, उसको बोलते हैं टंगस्टन। और टंगस्टन का जो आपका सिंबल होता है वो होता है डब्लू। तो आप यहाँ से इस क्वेश्चन ये इंडिकेट करता है कि आपको पीरियोडिक टेबल जो केमिस्ट्री का आता है, एक सौ मतलब अभी तक अठारह, एक सौ अठारह प्लस एलिमेंट का डिस्कवर हो चुका है, तो उसका आप सिंबल लर्न करके रखिएगा। हीलियम, मतलब hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, ये सारा एक से लेकर के कम से कम, कम से कम पच्चीस, एक से पच्चीस तक का पीरियोडिक टेबल का एलिमेंट का विथ सिंबल जरूर लर्न करके रखिएगा। यहाँ से ये इंडिकेट करता है कि ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, निम्न में से कौन सा पदार्थ ऊर्ध्वपाती है, मतलब which of the following substance does not sublime, है ना। तो यहाँ पे आपका सबलाइम की बात करें तो नीचे से देखते हैं आपका, ऊपर से आपका कैम्फर कपूर सबलाइम है, है ना, अमोनियम क्लोराइड भी है, आयोडीन भी है, कैल्शियम कार्बोनेट आपका इसका सबलाइम नहीं है, तो इसका ऑप्शन होगा डी। चलो हम लोग बहुत कम टाइम में, मतलब 25 क्वेश्चन हम लोग मात्र 19 मिनट में विथ समझने के साथ साथ कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो आपको ये कैसा रहा क्लास आप कमेंट करके बताइएगा। बाकी आप ये बताइए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है स्टूडेंट। अब हम लोग नेक्स्ट, ये आपका सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस की हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, अ, मैं आपके लिए एक नया मतलब क्वेश्चन बैंक जो मतलब, अ, लास्ट ईयर के जो पूछे गए थे, जो मैंने कवर नहीं किया है, वो मैं लेकर के आऊँगा। आप बने रहिए, कैसा आप तैयारी कैसा चल रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलो आज के लिए इतना ही। आप वीडियो को अच्छे से देखिए, मेहनत कीजिए। अभी रात को तीन बज रहे हैं और मैं आपका वीडियो शूट कर रहा हूँ, मतलब आप समझो कि मैं आपके लिए कितना मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप मेहनत, आप भी मेहनत कीजिए, मैं भी आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपका ज़रूर सिलेक्शन हो। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपकी सिलेक्शन ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि दूसरे टीचर का वीडियो आप देख रहे हैं तो मेहनत नहीं कर रहे हैं, तब भी कर रहे हैं, लेकिन मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो ऐसा होना चाहिए कि अगर टीचर आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप भी फोकस कीजिए अपने आप को और तैयारी करना स्टार्ट कीजिए। अभी भी बहुत टाइम बचा हुआ है, ऐसा नहीं कि सर दस बीस दिन में क्या होगा, एक महीने में क्या होगा, नहीं, बहुत कुछ हो सकता है। आप तीन रात आठ से दस घंटा पढ़ाई कीजिए और उस पर पूरी तैयारी कीजिए, टीचर्स का हेल्प लीजिए, यूट्यूब का हेल्प लीजिए, मेरे चैनल में आपको कोई कंटेंट नहीं मिला दूसरे चैनल में सर्च कीजिए, लेकिन आप उसको तैयारी कीजिए, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.